आज हम सीखेंगे कुरेशा पकड़ना और कुरेशे से चेन बनाना। ये है हमारा कुरेशा। ये इस तरह के मुख्तलिफ़ साइज़ में आते हैं, जिस तरह से एक ये है और ये दूसरा कुरेशा है हमारे पास। इसी के साथ ही हमें चाहिए एक पशम या इसे धागा कह सकते हैं। अब इसे सबसे पहले बनाई जाती है slipknot, किसी भी चेन को शुरू करने से पहले। तो इस तरीके से अपनी उंगली के ऊपर आप धागे को लपेट सकते हैं। आगे से अंगूठे की मदद से उसे पकड़कर पीछे से ऐसे घुमाएं कि जब इसे आगे लाएं तो ये क्रॉस या कांटा बन जाए। अब पहले वाले के अंदर से यानी नीचे से crochet को गुजारना है और दूसरे वाले धागे को निकाल लेना है। ये बन जाएगी आपकी slipknot. अब इसके बाद आपने बनानी होती है चेन, तो आपने सिक्योर करना होता है धागे को। तो आपने इन दो उंगलियों की मदद से नीचे वाले कम धागे को पकड़ना है और ऊपर से धागे को लपेट लेना है जो धागा ज़्यादा है। इस तरह दो उंगलियों से यहाँ से पकड़ें, ऊपर से धागे को लपेट दें और अब आप कुरेशा करें। पीछे से आपने crochet को घुमाते हुए ले जाना है और धागे को निकाल लेना है। पीछे से ले जाएं और धागे को निकाल लें। Crochet का जो ये फेस है ये हमारी तरफ होना चाहिए। और अब दोबारा से मैं आपको बताती हूँ कि हम इस तरीके से इस crochet के धागे को फ्लेक्सिबल रखते हैं, हमें कितना टाइट रखना है, कितना हमारे लिए इजी हो रहा है। इस तरीके से हम चेन बनाते जाएंगे। उतनी लंबी चेन हम बना सकते हैं जितनी हमें चाहिए। ये बन गई है हमारी crochet की चेन, जो कि छोटी सी बनी हुई है। इस तरह से हम crochet की चेन की प्रैक्टिस करते रहेंगे। जितनी ज़्यादा हम इसकी प्रैक्टिस करेंगे उतनी नीट और सफाई से बनेगी हमारी crochet की चेन, जिससे बाद में हम जो भी चीज़ बनाएंगे, हम फूल बनाएं, टोपियां बनाएं, वो चीज़ हमारी सफाई के साथ बनेगी और प्यारी प्यारी सी निखर कर बनेगी। ये कोई एक डिज़ाइन है मेरे पास crochet का। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी चेन ही बनाई जाती है। सारा कुछ जो होता है crochet का उसमें बेसिक चेन ही होती है। और अगर आपको चेन बनाना आ गई है तो इसका मतलब है कि आप कुरेशा सीख गए हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगी कि किस तरीके से crochet को एक चेन के ऊपर बढ़ाया जाता है, उससे मुख्तलिफ़ शक्लें बनाई जाती हैं और ये सारा बेसिक है। वीडियो हेल्पफुल लगे तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और bellicon दबाना ना भूलें।